तो आज तो स्टॉक्स हैं तो बताइए पहले तो बताइए कितने स्टॉक्स आपने आइडेंटिफाई किए हैं?
कितने चाहिए?
ये तो डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है जितने मिल जाए उतना अच्छा।
तो जितने वो तो देखो वो तो साढ़े तीन बजे पता चलेगा।
कमाई वाले स्टॉक्स होने चाहिए वो तो होते ही हैं। <laughs> अच्छा छह दे दीजिए।
देखिए हर आदमी हर आदमी एनालिसिस यही सोच के करता है कि सही होगा हाँ। और हर आदमी यही सोच के ट्रेड करता है कि मुनाफा होगा। हाँ। जिस समय ये लगे कि एनालिसिस गलत होगा या मुनाफा नहीं होगा तो ट्रेड ही क्यों करेगा कोई या एनालिसिस क्यों करेगा? तो कोशिश तो यही होती है। देखते हैं क्या कुछ होता है लेकिन आज एक नहीं है दो नहीं है तीन नहीं है चार है।
चार है।
हाँ।
मतलब नंबर अब तक हमने शायद आपने शायद तीन मैक्सिमम दिए हैं।
हाँ तीन से ज़्यादा कभी नहीं दी हाँ।
तो ठीक है चार भी एनफ है। तो बताइए पहला stock.
SAIL Steel Authority of India. Steel Authority of India का फ्यूचर्स खरीदने की राय है। और वजह साफ़ है कि स्टील प्राइसेस में जो इनके प्रोडक्ट्स में जो बढ़ोतरी हुई है उसका फ़ायदा मिलेगा। पूरे मेटल स्पेस को मिलेगा लेकिन सेल मुझे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के लिहाज से ट्रेडिंग के लिहाज से ठीक लगता है। ये मैं जो लेवल्स दे रहा हूँ वो फ्यूचर्स के दे रहा हूँ। चौहत्तर रुपए के आसपास आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए सेल के फ्यूचर्स का। ऊपर की तरफ़ अठहत्तर अठहत्तर पचास की रेंज में जाने की कोशिश के फ्यूचर्स कर सकते हैं वहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आपको करनी। बहुत गैप से खुल जाए टारगेट के नज़दीक खुले तो छोड़ दें और नज़दीक ना खुले मौका मिले तो सेल में एक आप चांस ले सकते हैं। यहाँ पर फ्यूचर्स में खरीदारी बनती है।
तो सेल में खरीदारी की सलाह और सेल में एक पॉजिटिव खबर एक और है। मैनेजमेंट ने कहा है कि जो भी इनके जॉइंट वेंचर्स है जो परफॉर्म नहीं कर रहे हैं जिनसे प्रदर्शन अच्छा नहीं उन सबसे वो एग्जिट करेंगे।
राइट यस
तो ये भी एक अच्छी खबर है सेल के लिए। तो पहला स्टॉक है सेल जहाँ पर फ्यूचर्स में खरीदारी करने की सलाह है। दूसरा स्टॉक
टाइटन टाइटन का फ्यूचर हाँ।
अच्छा ज्वेलरी स्टॉक्स
लेकिन देखिए टाइटन में एक चीज़ बता दूँ कि टाइटन में खरीदारी की राय है दो जैसे एक तो ये कि नीति आयोग कह रहा है कि इंपोर्ट ड्यूटी कम करनी चाहिए ज़रूरी है। और दूसरा ये कि जीएसटी भी तीन परसेंट के नीचे लाना चाहिए। अब वो कह रहे हैं उनके कहने से होगा तो नहीं ये हम भी जानते हैं। और और कब होगा वो पता नहीं लेकिन नीति आयोग कह रहा है तो थोड़ा उसे सीरियसली लेने की ज़रूरत है ठीक है ना?
सजेशन है क्योंकि
और इसलिए हम थोड़ा सीरियसली ले रहे हैं। और सीरियसली कितना ले रहे हैं कि हमें मालूम है खरीदारी होगी नहीं होगी पता नहीं शॉर्ट कवरिंग ज़रूर होगी टाइटन में।
टाइटन में।
और टाइटन टाइटन पिछले हफ़्ते का सेकंड टॉप लूजर है वायदा कारोबार में ठीक है निफ्टी में। तो लगभग साढ़े पाँच छह परसेंट गिरा हुआ है। तो दो एक परसेंट तीन परसेंट तो इसका कवर होना बनता है। स्टॉक तो खराब नहीं। मैं फिर कह रहा हूँ कि ये सेंटिमेंट के लिहाज से ठीक है और शॉर्ट कवरिंग के लिए तो सेंटिमेंट अच्छा होना ही काफ़ी इनफैक्ट मैं पीसी ज्वेलर्स भी दे सकता था लेकिन मैंने कहा फिर पीसी ज्वेलर्स में लोग अटकेंगे फंसेंगे पता नहीं। हो सकता है शॉर्ट कवरिंग पीसी ज्वेलर्स में आपको ज़्यादा दिख जाए लेकिन टाइटन का फ्यूचर्स आप खरीद सकते हैं। आठ सौ बयासी ये स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस आपको होना चाहिए। 900 से लेकर 910 के टारगेट पर बहुत गैप से खुल जाए तो ना खरीदे। सिर्फ़ शॉर्ट कवरिंग की उम्मीद ज़्यादा है फ्रेश खरीदारी की कम है क्योंकि चार्ट्स बिगड़े हुए हैं पिछले हफ़्ते के तेज गिरावट के बाद।
लेकिन शॉर्ट कवरिंग के सहारे चल सकता है ये स्टॉक।
जी जी।
ठीक है तो टाइटन के फ्यूचर्स भी खरीदने की सलाह है आठ सौ बयासी का स्टॉप लॉस लक्ष्य 900 से 910 रुपए का। अब बताइए तीसरा शेयर।
M N M Mahindra and Mahindra की फ्यूचर्स को खरीदने की राय है। हम्म। जो डिफेंस ऑर्डर्स की बात हो रही है कि बड़े डिफेंस ऑर्डर्स चालीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा के दिए जाएँगे और जिसमें मेक इन इंडिया पर फोकस रहेगा मुझे लगता है उसमें बहुत ज़्यादा छोटी छोटी कंपनियों के शेयर चल जाए एक अलग बात है लेकिन फ़ायदा डायरेक्टली होने की संभावना कम है। एम एन एम डिफेंस में मज़बूत प्लेयर के तौर पर आ रहा है तो मुझे लगता है अगर किसी बड़े प्लेयर को फ़ायदा होना तो इसे होना है। ऑटो सेक्टर मज़बूत दिख रहा है कंपनी अच्छा कारोबार कर ही रही है तो मुझे लगता है इस खबर के दम पर और ऑटो सेक्टर्स की मजबूती के दम पर एम एन एम फ्यूचर्स आप खरीद सकते हैं। नौ सौ बासठ आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। फ्यूचर्स के टारगेट दे रहा हूँ नौ सौ अठहत्तर से नौ सौ बयासी। एक्चुअली नौ सौ अस्सी के आसपास की रेंज आ रही थी तो मैंने दो रुपए ऊपर दो रुपए नीचे करके रेंज बना दी।
नौ सौ अठहत्तर से नौ सौ बयासी।
हाँ अंदाज से। तो ये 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 है एम एन एम का फ्यूचर जहाँ आपको खरीदारी करनी चाहिए।
ठीक है। अब इंटरेस्टिंग ये जानना कि आपने चौथा स्टॉक कौन सा पिक किया, क्योंकि तीन जो मोमेंटम वाले सेक्टर्स हैं आज के लिए खबरों वाले, उससे तीन स्टॉक्स तो आ गए, अब चौथा कौन सा लिया?
हाँ इंटरेस्टिंग तो है। हाँ। और चौथा इंटरेस्टिंग इसलिए भी कि आई से ही है और आई से है इंडिगो इंटरग्लोब एविएशन यहाँ पर शॉर्ट करने की राय है।
अच्छा, बेचने की सलाह है।
हाँ दो मतलब आप कितना मीठा मीठा खाएँगे थोड़ा नमकीन भी होनी चाहिए। आ, तो यहाँ पर शॉर्ट भी करनी चाहिए। दो वजह। पहला आ, कच्चे तेल में जो फिर से तेज़ी आई है छिहत्तर डॉलर के आसपास पहुँचा है। और दूसरा ये कि सरकार इनकी बार बार जो ये इनकी फ्लाइट्स ज़मीन पे आ रही है उसकी जाँच करने के लिए ऑर्डर दे रही है। तो दोनों ही खबरें अच्छी नहीं है। और रुपया ऐसा तो है नहीं कि कोई बहुत मज़बूत हो गया हो कमज़ोर ही है। हो सकता है थोड़ा बहुत आज कमज़ोर खुल जाए नहीं खुले वो अलग बात है लेकिन सत्तर के आसपास तो है ही। तो ये तीनों कारण हैं जिसकी वजह से मुझे लगता है कि एक चांस लिया जा सकता है। अच्छा जेट एयरवेज के आज रिज़ल्ट आ रहे हैं जेट एयरवेज बैन में भी है तो कच्चे तेल के दम पर अगर किसी को शॉर्ट करना है तो फिर उनके पास इंडिगो के अलावा ऑप्शन भी नहीं है।
ऑप्शन इंडिगो ही बचता है, हाँ।
तो इंडिगो बेचा जा सकता है। हालाँकि बहुत कमज़ोरी होगी उसका पता नहीं। असली कमज़ोरी एक हज़ार पैंतीस एक हज़ार तीस के नीचे ही होगी इसमें। लेकिन मेरे लिए उतना टारगेट काफ़ी है एक हज़ार सत्तर का स्टॉप लॉस है एक हज़ार पैंतीस का टारगेट।
पैंतीस का टारगेट।
पूरी टीमें तैयार आपकी मदद करने के लिए आज के।